हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि आप अपने Redmi 12 फ़ोन में फ़ोन का notification panel कैसे चेंज करें। यहां पर आज के इस वीडियो में आपको यहां पर पूरी फुल notification panel को चेंज करने की setting के बारे में बताने वाला हूं। सो गाइस, वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और नॉलेजफुल होने वाला है, इस वीडियो का लाइक जरूर से कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब केवल notification पे आल पर प्रेस कर दीजिएगा। सो गाइस, आपको यहाँ पर notification panel को चेंज करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन की setting को कुछ इस तरीके से ओपन करना है। फ़ोन की setting को ओपन करने के बाद स्वाइप करके थोड़ा नीचे आ जाना है और यहाँ पर गाइस आपको सिंपली से एक ऑप्शन होगा notification एंड कंट्रोल सेंटर का, तो आपको सिंपली से इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही गाइस आपको थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पर आपको कंट्रोल सेंटर स्टाइल का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको दो ऑप्शन होने लग जाएंगे, ओल्ड वर्जन का और न्यू वर्जन का। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का जो notification panel है वो आपके फ़ोन में शो हो रहा है तो गाइस आपको इसे चेंज करके गाइस कुछ इस तरीके का करना है। तो आपको यहाँ पर ओल्ड पे सिंपली से एक बार क्लिक कर देना है। ओल्ड पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का हो जाएगा। और अगर आपके फ़ोन में पहले से ही कुछ इस तरीके का तरीके का जो notification panel है वो है और आपको चेंज करके इसे जो न्यू notification panel होता है कुछ इस तरीके का करना है, तो आपको यहाँ पर न्यू पे क्लिक करना है, कुछ इस तरीके से चेंज होके न्यू भी हो जाएगा। तो गाइस कुछ इसी तरीके से आप भी अपने फ़ोन में जो notification panel है उसे चेंज कर सकते हो। Thanks for watching.